ये वीडियो वही देखना जिनके चट पे लीकेज है थोड़े बहुत क्रैक है पानी रुखता है मतलब बहुत दिक्कत आ रही है सीलन रहती है तो उनके लिए वीडियो है और जो नई घर की कंस्रक्शन करवा रहे हैं वहां भी लीकेज यहां सीपेज रह सकती है आज की वीडियो देखना है वीडियो लंबी होने वाले है क्योंकि 10 चीजे में बताने वाला हूँ रेट भी बताऊंगा करना कैसे है सब चीजे बताने वाला हूँ तो शुरू करते है आज का वीडियो फिर हमारे पास option बचता है जो chemical waterproofing रहती है देखो chemical waterproofing क्या होगे आज कल बहुत ज़ादा आ गया है जो bitumen elephant shield rubber का एक bitumen tar आता है इसको क्या करते है पूरे चत पे मतलब यह बना बनाया आता है इसको क्या करना है आपनी चत साफ की और इसकी एक layer लगाई एक layer लगाई दूसरे में इसमें एक polythene से यह रहता है fiber आता है इसको लगाया और उसके उपर दूसरी layer लगा दी तो यह आप कर सकती हो कि अगर आप चाहती हो यह भी long life नहीं है मतलब थोड़े time के लिए यह temporary आप करना चाहती है अपनी चत पे waterproofing तो यह option अच्छा है ऐसे ही काफी chemicals आते हैं जो क्या करते हैं temporary आपको waterproofing करके दे देंगे आप बोलोगी कि permanent waterproofing है वो यह permanent waterproofing नहीं है देखो बड़ी बड़ी दरारें crack रहते हैं जहां पर मतलब उपर से अंदर तक मतलब पूरा टूटा हुआ है तो उसमें सबसे effective जो तरीका है पानी रोकने का वो है grouting का process मतलब हमें grouting करना होता है जिससे पानी रुक जा तो slab में इसको use कर सकते हैं यहां आपको लगता है कि यहां से leakage हो रही है तो वहां पहले एक crack से बना लो उसको खड़ा जैसे खोद लो जितने की आपकी यह crowd pipe रहती है चार इंच की आती है तीन इंच की आती है कोई दो इंट इतना खड़ा कर लो बाकी crack में अपने आप काम हो जाएगा उसमें यह हम fill कर देते हैं उसके बाद इसमें pressure से chemical डाला जाता है और chemical कौन से आप उपर स्क्रीन पे आपको देख रहा होगा जो हमारा डक्टर फिक्सीड का आता है 207 पिडी ग्रीट आता है फिर उसमें हमारा डक्टर फिक्सीड का 107 क्रिस्लाइन इन दोनों को mix करके उसकी slurry बनाई जाती है और यह pressure जो रहती है पीछे आप देख रहे हो pressure machine इसको हम उसमें fix कर देते हैं और इसमें pressure मारते हैं जोर जोर से और उस pressure से पूरा अंदर तक जहां तक hairline crack होगा जितना अंदर तक crack होगा वो सब fill हो जाता है यह effective method है सबसे जदा अगर roof म leakage होती है तो आपको इसके साथ जाना चाहिए बाकी जो chemical बगारे लगाते हैं वो temporary होते हैं उसके बारे में बताता हूँ अच्छे से कैसे लगाएंगे वो भी permanent हो जाएगा लेकिन यह effective process जिसको हम बोलेंगे वो यह process है example लेते हैं यह हमारी slab है ठीक है और इसमें हमारे crack आ रहे है यहाँ यह crack है काफी लोग क्या करते हैं अपनी च्छत पे tile लगवाना चाहते हैं क्योंकि tile सुंदर भी दिखती है लेकिन मेरे ख्याल में tile आपको च्छत पे नहीं लगवानी चाहिए जब आप tile च्छत पे लग कैसे लगती है मैं बताता हूं देखो अगर tile लगाते हैं समय आपने सही से slope नहीं दी च्छत की slope बहुत जाज़ा चाहिए होती है जो हमारे गर में room में flooring में slope होती है ना tile में उससे जादा हमें च्छत पे चाहिए होती है जो joint होते हैं tile में हमें joint देने पड़ते हैं कुछ लोग groove उसमें नहीं देते हैं spacer नहीं देते हैं तो आपको spacer देना है gap देना है 2-3 mm का और बीच में epoxy की coating बरनी है normal grouting नहीं करनी है और साथ ही साथ छत पे कभी भी ceramic tile मत लगाना ceramic tile लगाओगे वो पानी चूसेगी आपके च्छत के में leakage नहीं भी होगी तब भी आपके च्छत में leakage होगी तो vitrified लगाओ फुल बॉड़ी लगाओ ये चीज़ बहुत imported है और साथ ही साथ जो joint होते है पैरपीड वॉल का और आपकी slab का वहाँ पे सबसे जादा अच्छे स waterproofing करनी पड़ेगी skirting लगानी पड़ेगी और tile लगाने से पहले एक waterproofing chemical जुरूर मरवालो कोई भी normal मरवालो क्यूंकि 10 से 12 रुपे पर square feet खर्चा आएगा एक दो layer मरवालो उसके उपर आप tile लगाओ जो slope बनाओगे अच्छे से बनाना नहीं तो दिक्कत आजाएगी तो t प्रियान देखे करना नहीं तो दिक्कत आएगी और जब हम tiling waterproofing च्छत पे करवाते हैं तो हमें material प्लस labor का जो खर्चा पड़ जाता है वो 80 रुपे से 90 रुपे या 100 रुपे पर square feet पकलो 90 से 100 रुपे पर square feet हमें च्छत पे tiling करवाने का waterproofing कराने का खर्चा आता है फिर आ मतलब एक clear पहले rate की विशाई जाती है mix rate और वो send होती है process मेंने अलग video बनाई हुए देख लेना फिर उसमें brick डाली जाती है और फिर उस पर एक clear डाली जाती है तो इसको brick white koba का खर्चा जो पड़ता है हमें वो पड़ता है 75 रुपे से 50 रुपे पर square feet हमारा खर्चा आ कितना 75 से 50 रुपे पर square feet लेकिन इसका जो result है वो बहुत जादा है मतलब जो as compared में tile से करूं tile से अच्छा result हमें brick white koba में मिलता है कि इसमें होता क्या है एक तो slope बहुत जादा अच्छी बन जाती है इसमें slope बहुत important होती है slap पे अगर waterproofing कोई भी कर रहे हो slope नहीं होगी तो आपकी leakage रहेगी इसमें होता गया है आदा पानी हमारा drainage से निकल जाता है दूसरा पानी क्या होता है अगर कभी कभार रुक भी जाता है तो वो evaporate हो जाता है तीसरा अगर थोड़ा बहुत पानी अगर अंदर चल जाता है तो brick जो आती है brick वो उसको सोक लेती है और जब लिकेज के chances नहीं होती है बस इसका एक drawback है एक तो इसमें time बहुत जादा लगता है दूसरा इसमें गर की छत पे load जादा बढ़ जाते है तो वो थोड़ा दिक्कत रहती है brick bed koba की तो आप brick bed koba के साथ भी जा सकते हो next होता है IPS flooring IPS flooring क्या होगी simple IPS आते है उसका mixture बनाये जा यह temporary है मतलब मैं बोलूँगा इसमें water leakage नहीं होगा यह waterproofing भी है लेकिन इसको क्या होता है temporary हम बोल सकते हैं इसका हमें खर्चा पड़ता है 40-50 रुपे per square feet और यह एक दिन में अराम से हो जाएगी और जुरूरी नहीं है आप इसमें कौन सी lever कोई मतलब जो professional हो वो ही करेग और इसका result भी अच्छा है अगर आपको थोड़े टाइम के लिए यह waterproofing करवा नहीं है अपने च्छत पे तो आप इसके साथ जा सकते हो यह तीन होगे permanent waterproofing option है एक है हमारा brick bed koba दूसरा है bituminous membrane bituminous membrane क्या होगी दो तरीके से membrane आती है एक होती है sheets आती है bituminous की बनी होती है fiber ब self adhesive मतलब gum लगा होता है च्छत को साफ किया थोड़ा सा cold tar लगाया और इसको चिपका दिया यह के तरीका होता है दूसरा होता है heating torch के मतलब जो heat आग निकल रही है च्छत को गरम करते है उसको गरम करते है sheet को और चिपकाते है तो यह होती है यह permanent है लेकिन यह costly काफी जाद ह होती है मतलब 1500 से 200 रुपया पर scale feed आपको यह खर्चा पढ़ जाता है लेकिन इसका यह होता है leakage के zero chances हो जाते है क्यूंगि अगर कोई professional इसको लगाएगा leakage के zero chances है लेकिन यह खर्चा बहुत जादा इसका पढ़ जाता है bituminous membranes का तो इससे अच्छा है brick bed coba सस्ते में पढ़ सकते हो टाइल के साथ मेरे ख्याल में नहीं जाना चाहिए chemical के साथ अगर temporary चाहिए तो आप करवा सकते हो दूसरा IPS flooring भी आप करवा सकते हो वी सस्ती पढ़ती है grey night marble यह सब चीजे छत पे मत लगाओ load भी बढ़ता है और इसमें cracks आएंगे ही आएंगे leakage होने के chances रहते ही र मेरे खाल में ज़रूरी नहीं है waterproofing कराना अगर आप अपना च्छत जो है slab जो है अच्छे से कास्ट करोगे अब यह क्या बात होगी कि अच्छे से कास्ट करनी है देखो slab हमेशा 5-6 inch की slab देना मैं बताता हूँ कैसे अच्छे से slab कास्ट होती है अगर वो कर दोगे मैं guarantee दे लुश करना जब slab की कास्ट कर रहे होगे vibrator मारना ही मारना है मतलब यह भी तो हमें दिन में slab पूरी कास्ट करनी है कहीं भी joint जोंट निदेना है तो joint दिया वहां कि चांसी दोते हैं एक ही दिन में slab कास्ट कर ली तीसरा most important चीज होती है slab के leakage की की पानी कहीं रुक रहा है और आपने slope नहीं दिये slope proper होनी चाहिए बले slope आपके छत पे दिखे slope सही से होगी पानी नहीं रुके दग आपकी slab कभी भी leakage नहीं होगी यह गरंटी होती है और साथ ही साथ उसमें shrinkage crack मत कभी आने दो वो क्या होता है जैसे ही concrete चल रहा होता है उसके 30 मिनट बाद हमारा initial setting time होता है कि हमारा cement set होने लग पड़ता है concrete तो उस time नहीं उसमें crack आने लग पड़ते हैं hydration processes तो वो crack नहीं आने देने हैं वो crack कैसे नहीं आने दोगे जैसे ही slab cast हो रही है साथ समझ 30 मिनट होगे उसके बाद उसको थोड़ा थोड़ा पानी थोड़ा थोड़ा यह नहीं की curing करने लग पानी का shower देते रहो possible हो गिली बोरी करो वेट हैजन करो गिली बोरी भी शादो अपने छट पे तो उससे क्या होगा आपकी crack नहीं आएंगे और अगर इसको भी आप अच्छे से कर दोगे फिर दूसरे दिन आप क्या कर सकते हो एक slurry सी बनाओ cement और waterproofing chemical की ठीक है वो slurry यह होता है कि आपकी जो उपर की layer होगी मतलब जब आप slurry वो मारोंगे न आप नीरू भी बोला जाता है वो तो निकल जाएगा क्यूंकि उसमें bond नहीं बनती है slab और उसमें लेकिन जो pores होते हैं उसमें वो slurry गुज जाती है उससे भी crack नहीं आते हैं और leakage की समस्या कम हो जाती है तो यह तरीके होते हैं पहले आपकी तो leakage आणी नहीं चाहिए अगर आ गई ब्रिक बैट कोबा करवाओ जब बिन्टू मेंस मेंब्रेन मगवाओ नहीं तो बाकी temporary option है टाइल है IPS flooring है chemical कोई मेरवालो तो यह temporary option होगे मेरे खाल में सब answer मिल गए आपको अगर नहीं मिलें comment करो मैं reply कर दूँगा बाकी इसके later कोई भी question होता है क्यों रही होता है हमें consult करो सिर्फ 2-0 fees रखी है उसमें पूरी detail मिल जाती है जो भी आपको चाहिए thank you guys